नमस्कार दोस्तों, gs Recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम weeklycompilation के भाग आठ यानी कि दस दिसंबर से लेके सोलह दिसंबर के बीच में जो कुल दस इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। उसको डिस्कस करने से पहले इंपॉर्टेंट डेज़ की बात कर लेते हैं। अगर नेशनल डे की बात करें तो चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया, सोलह दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया। और अगर इंटरनेशनल डे की बात की जाए तो दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस और दस दिसंबर को ही अल्फ्रेड नोबेल जी की पुण्यतिथि मनाई गई और ग्यारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस जो है वो मनाया गया। अगर आज के important quote of the day में देखें तो नेल्सन मंडेला जी के द्वारा एक बात कही गई थी और वो बात थी कि मैंने वर्षों में सीखा है कि जब किसी का मन बना लिया जाता है तो इससे डर जो है वो कम हो जाता है। मतलब अगर आपको कुछ भी अपनी लाइफ में करना है तो पहले उसको करने से पहले आपको अपना मन बनाना जो है वो ज़रूरी होता है। अगर आप एक बार मन बना लेते हैं तो आप एक स्टेप अपनी सफलता के मार्ग में ऊपर चढ़ जाते हैं। तो आज के इसी कोट से हम स्टार्ट करते हैं अपनी पहले न्यूज़ की तरफ। पहली न्यूज़ है कि आरबीआई ने स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा के लिए यूपीआई सीमा को बढ़ाकर पाँच लाख रुपए जो है वो कर दिया है। आरबीआई ने अपनी द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा करते हुए यह कहा है कि वह स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा के लिए यूपीआई भुगतान की सीमा को जो पहले एक लाख रुपए थी उसको एक लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर देगा। यह जो बढ़ोतरी है वो दस जनवरी, दस जनवरी दो हज़ार चौबीस से जो है वो प्रभावी हो जाएगी। ये देखिए इकोनॉमिक्स टाइम्स का न्यूज़ है, इस लेन देन के लिए प्रयोग किया जाएगा। बिजनेस स्टैंडर्ड की भी न्यूज़ है। यह जो बढ़ोतरी है वो स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा क्षेत्र में यूपीआई के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए की गई है। इससे अस्पतालों के लिए, क्लिनिकों के लिए और शैक्षणिक संस्थानों में यूपीआई का उपयोग करके बड़े लेन देन जो है वो करना आसान हो जाएगा। जैसे सपोज़ करो आप अपने कॉलेज की फ़ीस देने जाते हैं, पहले चेक के माध्यम से दी जाती थी क्योंकि यूपीआई के थ्रू इतनी बड़ी ट्रांजेक्शन जो है वो नहीं हो पाता था। तो अब क्या होगा, अब जैसे आपकी कॉलेज की फ़ीस एक से डेढ़ लाख रुपए है तो आप आराम से यूपीआई से ही उसको ट्रांसफ़र जो है वो कर सकते हैं। अभी तक ये जो राशि है जहां मात्र एक लाख रुपए थी, इससे बढ़ाकर अब पूरे पाँच लाख रुपए कर दिए गए हैं। पहले यूजर्स जिन्हें ज़्यादा राशि की ज़रूरत होती थी लेकिन सुविधा उपलब्ध ना होने के कारण वे एक बार में एक लाख रुपए का ही लेन देन कर पाते थे। इस बढ़ोतरी से बहुत सारे लाभ होंगे और उन लाभों में क्या क्या है, उन लाभों में यह जो है वो स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा क्षेत्र में यूपीआई के उपयोग को बढ़ावा भी देगा। इससे अस्पतालों, क्लिनिक के लिए, शैक्षणिक संस्थानों में लेन देन करना जो है वो आसान हो जाएगा।
इससे भुगतान की प्रक्रिया में पारदर्शिता और दक्षता में सुधार होगा, ऐसा बताया जा रहा है। इससे भुगतान में देरी और गड़बड़ी की संभावना जो है वो कम होगी। अगर बात यूपीआई की आई है तो यूपीआई का बहुत लोग पूरा नाम नहीं जानते होंगे, तो यूपीआई का पूरा नाम आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। इसका पूरा नाम होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। इसका पूरा नाम होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। कभी-कभी वनडे के एग्ज़ाम में जो है ये क्वेश्चन ही पूछ लिया जाता है। यूपीआई को अगस्त, अगस्त 2016 में जो है वो लॉन्च किया गया था, ठीक है। और अगर आरबीआई की बात आई है तो आरबीआई के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। आरबीआई की जो स्थापना है वो 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इस समय जो आरबीआई के गवर्नर हैं उनका नाम शक्तिकांत दास जी है। और आरबीआई का जो गवर्नर हैं, जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। और आरबीआई की जो करेंसी है वो इंडियन रूपी है। और इस समय जो बैंक रेट चल रही है वो छः दशमलव सात पाँच की चल रही है। और रिवर्स रेट जो चल रही है वो तीन दशमलव तीन पाँच रुपये, तीन पाँच परसेंट जो है वो चल रही है। तो पहले न्यूज़ हो गई। दूसरे न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। दूसरी न्यूज़ क्या बोल रहा है? दूसरी न्यूज़ है कि आईबीएम ने अपनी पहली 1000 चिप क्यूबिट चिप कोंडोर जो है कोंडोर लॉन्च की है। आईबीएम, आईबीएम के बारे में सबसे पहले आईबीएम के बारे में बताने से पहले हम आईबीएम की कुछ इतिहास के बारे में जान लेते हैं। आईबीएम जो आप सुनते रहते हो, आईबीएम का पूरा नाम होता है international business machines corporation. International business business machine, IBM का पूरा नाम तो ये है, साथ में आप लगा दीजिए कॉरपोरेशन, कॉरपोरेशन, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क जो कि यूएसए यानी कि अमेरिका में है, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। इसकी जो स्थापना है वो 16 जून 1911 को इसकी स्थापना हुई थी। और इस समय आईबीएम के जो चेयरमैन हैं वो भारतीय मूल के हैं, चेयरमैन और सीईओ, उनका नाम है अरविंद कृष्णा। उनका नाम क्या है? उनका नाम है अरविंद कृष्णा। इस समय ये चेयरमैन और सीईओ दोनों हैं। तो आईबीएम ने अभी क्या किया है? आईबीएम ने अपनी पहली 1000 क्विटिंग चिप कोंडोर को जो है वो लॉन्च किया है। आईबीएम ने अपनी पहली 1000 क्विटिंग चिप कोंडोर जो है वो लॉन्च की है। यह जो है वो क्वांटम कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि जो है वो मानी जा रही है। कोंडोर चिप है क्या?
कोंडोर चिप जो है वो एक 2D super conducting chip है जिसमें 1000 क्वांटम बिट्स हैं और क्वांटम बिट्स क्वांटम कंप्यूटर के मूल निर्माण के खंड हैं। वे पारंपरिक कंप्यूटर बिट्स की तरह नहीं होते, जो केवल जो बिट्स होते थे वो केवल एक और ज़ीरो में जो है वो सब कुछ धारण करते थे। क्वांटम बिट्स एक साथ दो अवस्थाओं को धारण कर सकते हैं, जिसे हम सुपरपोजिशन कहते हैं, जिन्हें एक नाम दिया जाता है सुपरपोजिशन, जिन्हें हम सुपरपोजिशन कहते हैं। यह जो है वो क्वांटम कंप्यूटर को पारंपरिक कंप्यूटरों की तुलना में बहुत अधिक जटिल समस्याओं को हल करने की अनुमति भी दे देता है। कोंडोर चिप जो है अभी भी विकास के अधीन है, लेकिन यह क्वांटम कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के भविष्य के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा, ऐसा बताया जा रहा है। यह जो चिप है वह क्वांटम कंप्यूटरों को अधिक शक्तिशाली और कुशल बनाने में मदद करेगी और इस इससे कुछ आ, मतलब विभिन्न प्रकार के कार्य किए जा सक किए जा सकते हैं। इससे कौन-कौन से कार्य इसमें शामिल हैं? इसमें नई दवाओं और उपचार का विकास के लिए इसका यूज़ किया जाएगा, नई सामग्री और उत्पादों के डिज़ाइन के लिए इसका यूज़ किया जाएगा, वित्तीय बाज़ारों का विश्लेषण के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि एआई अनुसंधान के लिए भी इसका इस्तेमाल जो है वो किया जा सकता है। तो आज की दूसरी न्यूज़ कौन सी हुई? आज की दूसरी न्यूज़ हुई आईबीएम ने अपनी पहली 1000 क्विटिंग चिप कोंडोर जो है वो लॉन्च की है, आप इसको याद रखिएगा। आज के तीसरे न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। तीसरी न्यूज़ है कि मुंबई में वन भारत साड़ी वॉकथॉन को हरी झंडी दे दी गई है, मतलब दी गई थी। केंद्रीय कपड़ा मंत्री इस समय जो है, जिनका नाम पीयूष गोयल है, उन्होंने 10 दिसंबर, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, 10 दिसंबर 2023 को मुंबई में वन भारत साड़ी वॉकथॉन को हरी झंडी दिखाई थी। यह जो वॉकथॉन है वो भारत की विविधता विविधता में एकता को प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया गया था। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी ने वॉकथॉन के उद्घाटन के अवसर पर कहा है कि साड़ी एक भारतीय महिला के परिधान का एक अभिन्न अंग है। यह हमारी संस्कृति और विरासत का प्रतीक है। वन भारत साड़ी वॉकथॉन भारत की विविधता को प्रदर्शित करने का एक बेहतरीन तरीका माना जाता रहा है। वॉकथॉन जो है वो मुंबई के बीकेसी में एमएमआरडीए मैदान में मैदान से शुरू हुआ था। यह जो वॉकथॉन है ये लगभग दो किलोमीटर लंबा था। ये देखिए इसमें लिखा हुआ है, डिस्टेंस जो है वो लगभग दो किलोमीटर लंबा था। इस वॉकथॉन में केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल जी, कपड़ा राज्य मंत्री दर्शना जरदोश जी, लोकसभा के सांसद सदस्य पूनम महाजन जी और बॉलीवुड अभिनेत्री सोनाल सोनाली बेंद्रे जी भी जो हैं वो इसमें शामिल थी।
आज की चौथी न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। चौथी न्यूज़ में है कि छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी ने मुख्यमंत्री की शपथ जो है वो ली है। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं बीजेपी की तरफ से और उनका नाम है विष्णुदेव साय जी, जो कि उनसठ वर्ष के हैं और ये पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं। कहाँ के? छत्तीसगढ़ के। इनके बारे में और कुछ तथ्य जान लेते हैं कि भाजपा ने 2020 में इन्हीं को छत्तीसगढ़ का प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया था। इससे पहले वे चार बार सांसद और दो बार विधायक और केंद्रीय राज्य मंत्री भी रह चुके हैं। विष्णुदेव साय जी का जो जन्म है वो 25 अक्टूबर 1964 को छत्तीसगढ़ के कांकेर जिले के कुनकरी गांव में हुआ था। उन्होंने कुनकुरी कॉलेज से स्नातक की उपाधि भी प्राप्त की थी। राजनीति में आने से पहले वो एक किसान थे। ठीक है, याद रखिएगा ये आदिवासी, पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं और ये इनके कुछ अचीवमेंट जो हैं यहाँ पर बताए गए हैं। आप इन अचीवमेंट को जो है वो जाके देख सकते हैं। अब जब छत्तीसगढ़ की बात आई है तो छत्तीसगढ़ के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लेते हैं। छत्तीसगढ़ जो है वो पहले मध्य प्रदेश का पार्ट हुआ करता था और इसका जो फॉर्मेशन है वो 1 नवंबर सन 2000 को इसकी जो है स्थापना हुई थी। और छत्तीसगढ़ की जो कैपिटल है उसका नाम है रायपुर। उसका नाम क्या है? उसका नाम है रायपुर। और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यानी जिलों की जो कुल संख्या है वो 33 यानी कि 33 है। और इन 33 जिलों में 5 डिवीज़न है। कितने? 5 डिवीज़न है। और इस समय यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है विश्वभूषण हरिश्चंदन जी। विश्वभूषण हरिश्चंदन जी जो हैं वो यहाँ के इस समय गवर्नर हैं। चीफ मिनिस्टर नए बने ही हुए हैं, आपको नाम पता है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है विष्णुदेव साई जी। और यहाँ पे डिप्टी सीएम जो हैं दो लोग को बनाया गया है। पहले जो डिप्टी सीएम है उनका नाम है अरुण साव और दूसरे जो हैं जिनको डिप्टी सीएम बनाया गया है वो हैं विजय शर्मा। कौन? विजय शर्मा जी को डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो है वो बनाया गया है। लोक, लोकसभा के सीटों की बात की जाए तो लोकसभा की यहाँ पे 11 सीटें हैं। राज्यसभा की कुल सीटों की संख्या 5 है और लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा के कुल सीटों की संख्या जो है वो कितनी है? वो 90 सीट यहाँ पे प्रेजेंट है। तो चौथी न्यूज़ कौन सी हुई कि छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री मिल गए हैं जिनका नाम विष्णुदेव साय जी है। अगली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। आज की पांचवी न्यूज़ है कि जर्मनी चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक जो है वो सातवीं रही है।
अगर हम भारत के जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक की बात करें तो इससे पहले, इसके पिछले साल जो है इंडिया जो है एट्थ स्थान पे था और उससे पिछले वर्ष जो है इंडिया की रैंक जो थी वो टेंथ रैंक थी। अब जलवायु प्रदर, पर, परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक के बारे में जान लेते हैं, ये क्या है। इसका जो प्रकाशन है वो जर्मन वॉच तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा वर्ष 2005 से वार्षिक आधार पर प्रकाशित किया जाता है, मतलब एनुअल जो है ये प्रकाशित किया जाता है। यह जो है वो सत्तावन देशों और यूरोपीय यूनियन के जलवायु संरक्षण संबंधी उपायों के प्रदर्शन पर नज़र रखने के लिए एक स्वतंत्र निगरानी उपकरण के तौर पर कार्य करता है। इसके तहत शामिल सभी देश जो है वो संयुक्त तौर पर बानबे प्रतिशत से अधिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करते हैं। और इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है अंतर्राष्ट्रीय जलवायु राजनीति में पारदर्शिता को बढ़ावा देना और अलग-अलग देशों द्वारा जलवायु संरक्षण की दिशा में किए गए प्रयासों एवं प्रगति के बीच तुलना करने में सक्षम बनाना है। इनका मानदंड क्या होता है? यह सूचकांक जो होता है वो चार श्रेणियों के अंतर्गत चौदह संकेतकों पर देशों के समग्र प्रदर्शन के आधार पर जारी किया जाता है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन जिसका समग्र स्कोर 40 प्रतिशत, नवीकरणीय ऊर्जा, ये तो पहला था, पहला कौन सा था? पहला कौन सा था? पहला था ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन जिसका समग्र स्कोर का जो है वो 40 परसेंट लिया जाता है। दूसरे नंबर पे नवीकरणीय ऊर्जा जिसका कुल का 20 प्रतिशत लिया जाता है। तीसरे पे है ऊर्जा उपयोग, कुल का 20 प्रतिशत लिया जाता है। और चौथा है जलवायु नीति जो कुल का 20 प्रतिशत जो है वो लिया जाता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 की बात करें तो कुल प्रदर्शन देशों के संदर्भ में देखा जाए तो किसी भी देश द्वारा बेहतर प्रदर्शन नहीं करने के कारण किसी भी देश को समग्र उच्च रेटिंग जो है वो प्राप्त नहीं हुई है। इसलिए शीर्ष के जो तीन स्थान है, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, जो तीन स्थान है वो खाली हैं। फिर उसके बाद डेनमार्क, स्वीडन, चिली और मोरक्को केवल चार छोटे देश थे जो क्रमशः भारत से ऊपर चौथे, पांचवें, छठवें स्थान पर जो है वे थे। जी ट्वेंटी की बात की जाए तो जी ट्वेंटी देशों में भारत शीर्ष दस में स्थान बनाने वाला एकमात्र देश है। यूनाइटेड किंगडम सीसीपीआई 2023 में ग्यारहवें स्थान पर रहा है। चीन सीसीपीआई 2030 में इक्यान फिफ्टी वन स्थान पर जो है वो रहा है और बहुत कम रेटिंग मिली है। संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए तीन पायदान चढ़कर 52 स्थान पर पहुँच गया है, जो अभी भी कुल मिलाकर बहुत कम रेटिंग है। इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान तिरसठवें स्थान पर है, अतः सीसीपीआई 2023 में अंतिम स्थान पर इसको जो है वो रखा गया है। तो आज की पांचवी न्यूज़ कौन सी हो गई? पांचवी न्यूज़ हो गई क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक जो है वो सातवीं रही है। टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर है ये। अगली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगली न्यूज़ कौन सी है? अगली न्यूज़ है अगली न्यूज़ है कि भारत को आईएमओ ग्रीन वॉयज 2050 परियोजना के लिए अग्रणी देश के रूप में मान्यता मिली है। भारत को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन यानी कि आईएमओ, आईएमओ का पूरा नाम होता है international maritime organisation, maritime organisation, ठीक है। इसके ग्रीन वॉयज 2050 परियोजना के लिए अग्रणी अग्रणी देश के रूप में मान्यता मिली है। यह जो परियोजना है वो नॉर्वे सरकार और आईएमओ के बीच मई 2019 में शुरू की गई थी, जिसका उद्देश्य शिपिंग उद्योग को भविष्य में कम कार्बन उत्सर्जन में बदलना है। भारत को इस परियोजना के लिए अग्रणी देश के रूप में मान्यता देने के कई कारण बताए गए हैं। इसमें कुछ कारण बताए जा रहे हैं कि भारत एक प्रमुख समुद्री देश है, भारत के पास एक बड़ा समुद्री व्यापार बेड़ा है इस वजह से। और दूसरी वजह बताई जा रही है कि भारत ने जलवायु परिवर्तन पर कार्यवाही के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है और भारत ने अपने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी में 2030 तक, कब तक? 2030 तक अपने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को 2005 के स्तर से 45% तक कम करने का लक्ष्य जो है वो रखा है। भारत जो है इस परियोजना के तहत बहुत सारे कार्य करेगा, जिसमें से पहला जो कार्य है वो जहाज़ों से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए नवीन तकनीकों और प्रथाओं का विकास और परीक्षण करेगा। जहाज़ों से पहला तो ये करेगा। दूसरा काम जहाज़ों से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए नीतियों और विनियमों का विकास करेगा। तीसरा है जहाज़ों से ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को जो है वो बढ़ावा भी दिया जाएगा। अब आईएमओ की बात आई है तो आईएमओ के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। आईएमओ की जो स्थापना है वो 17 मार्च 1948 को की गई थी, लगभग 75 साल पहले इसकी स्थापना हुई थी। ये जो आईएमओ है ये यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो लंदन में है, और लंदन कहाँ पे है? लंदन है यूनाइटेड किंगडम में। इस समय इसके जो हेड हैं वो सेक्रेटरी जनरल किटैक लिम, किटैक लिम जी जो हैं वो इस समय आईएमओ के जो हेड हैं। तो आज की छठवीं न्यूज़ कौन सी हुई कि भारत को आईएमओ ग्रीन बॉयज़ 2050 परियोजना के लिए अग्रणी देश के रूप में मान्यता जो है वो मिल गई है। सातवीं न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। सातवीं न्यूज़ क्या बोल रही है? सातवीं न्यूज़ बोल रही है कि बैंक बैंक ऑफ इंडिया ने अभी जो है वो नारी शक्ति बचत खाता जो है उसको लॉन्च किया है। बैंक ऑफ इंडिया ने महिलाओं के लिए नारी शक्ति बचत खाता जो है वो लॉन्च किया है। यह जो खाता है वो 18 वर्ष और उससे अधिक आयु की महिलाओं के लिए उपलब्ध है, जिनके पास आय का एक स्वतंत्र स्रोत है। नारी शक्ति बचत खाता जो है वो महिलाओं को वित्तीय रूप से सशक्त बनाने और उन्हें अपनी आर्थिक ज़रूरतों को पूरा करने में मदद करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। नारी शक्ति बचत खाते के कुछ विशेषताएं और कुछ लाभ हैं जो कि नीचे दिए गए हैं। पहला लाभ है कि पाँच दशमलव पाँच जीरो प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष प्रतिशत, मतलब पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत एनुअली जो है इनको बैंक रेट यानी कि ब्याज दर जो है वो मिलेगा। मुफ्त क्रेडिट कार्ड इन्हें मिलेगा। 100 लाख का व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा मिलेगा इन्हें। मुफ्त एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड मिलेगा। मुफ्त ऑनलाइन बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग की सुविधा मिलेगी। 5 लाख रुपए तक की पीओएस लिमिट मिलेगी और विशेष ऋण ऑफर भी जो है वो इन्हें मिलेगा। अगर बैंक ऑफ इंडिया की अभी बात आई है तो बैंक ऑफ इंडिया के बारे में कुछ जान लेते हैं। बैंक ऑफ इंडिया जो है इसकी जो स्थापना है वो 7 सितंबर 1906 को इसकी स्थापना हुई थी, लगभग 117 साल पहले। इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। और इस समय बैंक ऑफ इंडिया के जो एमडी और सीईओ जो हैं उनका नाम है रजनीश कर्नाटक। रजनीश कर्नाटक जी जो हैं वो इस समय यहाँ के एमडी और सीईओ जो हैं वो हैं। तो सातवीं न्यूज़ कौन सी हुई? सातवीं न्यूज़ हुई कि बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है? नारी शक्ति बचत खाता जो है वो लॉन्च किया है। अगली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगली न्यूज़ कौन सी है? अगली न्यूज़ बोल रहा है कि बोल रहा है कि एनटीपीसी ने ब्रैंडन हॉल ग्रुप के प्रौद्योगिकी उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 में दो रजत पुरस्कार जो है वो जीते हैं। एनटीपीसी ने ब्रैंडन हॉल ग्रुप के प्रौद्योगिकी उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 में दो रजत पुरस्कार जीते हैं। ये जो पुरस्कार हैं वो एनटीपीसी टेली हेल्थ में सर्वश्रेष्ठ उन्नति और ऑगमेंटेड एंड वर्चुअल रियलिटी में सर्वश्रेष्ठ उन्नति श्रेणियों में दिए गए हैं। एनटीपीसी को कॉरपोरेट स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी में सर्वश्रेष्ठ उन्नति श्रेणी में रजत पुरस्कार दिया गया है। इस श्रेणी में एनटीपीसी को उसके एनटीपीसी टेली हेल्थ कार्यक्रम के लिए सम्मानित किया गया है।
यह जो कार्यक्रम है वो एनटीपीसी के कर्मचारियों और उनके आश्रितों के लिए दूरस्थ स्वास्थ्य देखभाल सेवाएं प्रदान करता है। यह जो कार्यक्रम है वह दुर्गम क्षेत्रों में स्थित एनटीपीसी के कर्मचारियों और उनके आश्रितों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, ऐसा बताया जा रहा है। अगर एनटीपीसी की बात आई है तो एनटीपीसी के बारे में कुछ जान लेते हैं। एनटीपीसी की जो स्थापना है वो 7 नवंबर 1975 को एनटीपीसी की जो है वो स्थापना हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है एनटीपीसी का वो कहाँ पर है? इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। कहाँ पर? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में इसका जो है वो हेडक्वार्टर है। और इस समय यहाँ के जो चेयरमैन और एमडी हैं उनका नाम है गुरदीप सिंह। उनका नाम क्या है? उनका नाम है गुरदीप सिंह। यहाँ के क्या हैं? चेयरमैन और एमडी हैं। तो आठवीं न्यूज़ क्या हो गई? आठवीं न्यूज़ हो गई कि एनटीपीसी ने ब्रैंडन हॉल ग्रुप के प्रौद्योगिकी उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 में दो रजत पुरस्कार जो हैं वो जीते हैं। नौवीं न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। नौवीं न्यूज़ है कि संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित हुए हैं। संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव बान की मून को दिवाली फाउंडेशन यूएसए ने 2023 Diwali stamp the power of one award समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है। यह जो पुरस्कार है वो निस्वार्थ व्यक्तियों को दिया जाता है। बान की मून जो हैं ये जो हैं ये दक्षिण कोरियाई राजनीतिज्ञ और राजनयिक हैं। उन्होंने 2007 से लेके 2016 तक संयुक्त राष्ट्र के आठवें महासचिव के रूप में जो है वो कार्य किया है। महासचिव बनने से पहले बान जो हैं वो 2004 से लेके 2006 के बीच दक्षिण कोरियाई विदेशी मामलों और व्यापार मंत्री थे। Diwali power of one award को कूटनीति का ऑस्कर भी कहा जाता है। ये जो पुरस्कार दिया गया है ना, इसे कूटनीति का ऑस्कर भी कहा जाता है। यह जो पुरस्कार है वो सभी के लिए एक अधिक परिपूर्ण, शांतिपूर्ण और सुरक्षित दुनिया बनाने में उनके निस्वार्थ प्रयासों के लिए जो है वो दिया जाता है। ये देखिए न्यूज़ ऑन एआईआर की न्यूज़ है। और बान की मून ने 2007 से 2016 तक संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के रूप में कार्य किया। इस अवधि के दौरान उन्होंने कई महत्वपूर्ण उपलब्ध उपलब्धियां जो है वो हासिल की हैं, जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट उपलब्धि है कि संयुक्त राष्ट्र के बजट को इन्होंने बहुत बढ़ाया है, संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियानों का विस्तार भी उन्होंने किया है, जलवायु परिवर्तन और आतंकवाद जैसे वैश्विक मुद्दों से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा भी दिया है। और बान की मून जो हैं अपने कार्यकाल के दौरान कई पुरस्कारों से सम्मानित किए गए, जिनमें से नोबेल शांति पुरस्कार 2009 में इनको मिल, मिल, मिल चुका है एक बार, मैग्सेसे पुरस्कार 2010 में जो है इन्हें मिल चुका है और राजीव गांधी पुरस्कार 2016 में जो है वो इन्हें दिया गया था। तो दसवीं न्यूज़, नौवीं न्यूज़ कौन सी हुई आज की कि संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित हुए। और आज की दसवीं और अंतिम न्यूज़ क्या बोल रही है? अंतिम न्यूज़ है कि राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी ने जो है वो शपथ ली है। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में भजन लाल शर्मा जी ने शपथ ली है।
टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ है। इस शपथ समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी और राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया जी और कई अन्य गणमान्य व्यक्ति जो हैं वो शामिल हुए थे। शपथ समारोह में राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र जी ने आयोजित किया और समारोह में भजनलाल शर्मा जी ने शपथ लेने के बाद अपने भाषण में कहा कि वे राजस्थान को एक विकसित राज्य बनाने के लिए काम करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि वे राज्य में कानून व्यवस्था, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा में सुधार करेंगे। भजनलाल शर्मा जी जो हैं वो राजस्थान के चौदहवें मुख्यमंत्री हैं। इनके बारे में कुछ जानकारी दे रखी है, आप उसको पढ़ सकते हो। ठीक है, राजस्थान की बात आई है तो कुछ राजस्थान के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लेते हैं। राजस्थान की जो स्थापना है वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इसकी जो कैपिटल और जो लार्जेस्ट सिटी है राजस्थान की, उसका नाम जयपुर है। क्या है? जयपुर है। डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो राजस्थान में डिस्ट्रिक्ट की संख्या 50 है, जिसमें कुल 10 डिवीज़न जो हैं वो शामिल हैं। जो गवर्नर हैं इस समय राजस्थान के, उनका नाम उन कलराज मिश्र है। उनका नाम क्या है? उनका नाम कलराज मिश्र जी है। चीफ मिनिस्टर अभी नए नए बने हैं, आपको पता है, भजन लाल शर्मा जी हैं। और डिप्टी सीएम जो है वो दो लोगों को बनाया गया है। पहला नाम है दिया कुमारी जी को बनाया गया है डिप्टी चीफ मिनिस्टर, और दूसरा प्रेमचंद बैरवा जी को जो है वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो है वो बनाया गया है। विधानसभा की बात की जाए, लेजिस्लेटिव असेंबली की, तो राजस्थान में इस, इसमें सीटों की संख्या 200 है। लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा में सीटों की संख्या राजस्थान में 25 और राज्यसभा में सीटों की संख्या जो है वो 10 है। वो कितनी है? वो 10 है। और आज की दसवीं न्यूज़ क्या हो गई? दसवीं न्यूज़ हो गई राजस्थान के नए मुख्यमंत्री जो है वो भजन लाल शर्मा जी ने जो है वो शपथ ले ली है। तो ये जो वीडियो जो बनी है, जो आपके लिए कंटेंट लाया जा रहा है काफ़ी मेहनत से, वो कैसा लग रहा है आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। और इसकी पीडीएफ को अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर इसकी पीडीएफ को जो है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियो को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।